नमस्कार भारत के पहली डिजिटल मोबाइल न्यूस चानल में टो टीवी में आपका स्वागत हैं मैं हूँ अनामिका बुलिटिन के शुरुवात करते हैं आज की हेडलाइन से जापान के टोक्यों में एक सिर्फ फिरे ने 19 दिव्यांगो को मौत के खाट उतारा दिव्यांगो के सेंटर में घूस कर चाकु से किया था हमला आरोपी ने पुलिस के सामने किया आत्म समचन विरेशी चंदा मामली में दिल्ली हाई कोट के फैसले के खिलाब सिप्रीम कोर्स में सिनवाई कॉंग्रेस और बीजेपी ने लगाई थी आचिका हाई कोट ने दोनों पार्टी के खिलाब दिये थे कारवाई किया दे दिल्ली में आज सडकों से गायब हुए और्टो टैक्सी यूनियन ने एक दिन की हर्ताल का किया लान आप बेस्ट कैब सर्विस का कर रहे हैं विरोज दिल्ली सरकार से इस सर्विस को बंद करने की माँ रियो ओलंपिक शुरू होने से पहले भारत को एक और जटका गोलाफ एक खिलाडी इंदज्वीट सिंग भी डोप टेस्ट में हुए पेल फिल्हाल अभिकार एक पुष्ची नहीं पहलवान नर्सिंग यादव का मामला प्रियम मोदी तब पहुचा और आज पूरा देश मना रहा है कारगल विजय दिवस 17 साल पहले पाकिस्तान को हरा कर भारत ने करगल में कलहराया था तिरंगा पुरा देश दे रहा है शहीदो कोशरधांजली जापान के टोक्यो के पास साग मिहारा शहर के दिव्यांगो के सेंटर में एक आदमी चाकू लेकर घुज गया 26 साल के हमलावर ने 19 लोगों की चाकू गोंद कर बेरहमी से हत्या कर दी हमले में 28 लोग जखमी बताय जा रहे हैं जापान की मीडिया के रिपोर्ट के अनुसार हमलावर पहले उसी सेंटर में काम किया करता था मीडिया रिपोर्ट के मताबिक हमलावर बिल्दिंग की खिड़की से अंदर गुसा और चिला रहा था सब भी अक्षमे लोगों को गायब हो जाना चाहिए नरसंगार के दो घंटे बाद हमलावर अपनी कार से पुलिस सेशन पहुंचा और पुलिस के सामने सरेंदर करने के बावजूद अभी भी हमलावर ने हत्या करने की वज़ा नहीं बताई है पुलिस ने हमलावर को गिरफतार कर लिया है रियो अलम्पिक शुरू होने से पहले भारत को एक और बड़ा जटका लग सकता है पहलवान नरसिंग यादफ के डोप टेस्ट में फेल होने और उस पर उपजे विवाद के बीच अब गोली फेंख खिलाडी इंदरजीत सिंग को भी डोप टेस्ट में फेल बताया जा रहा है हाला कि इस बावत अभी कोई पुष्टी नहीं की गई है सूतरों के मताबिक कई खिलाडीों के सैंपल डोप टेस्ट में पॉजिटिफ पाए गए है हाला कि अभी ये जानकारी नहीं मिल पाई है कि ये सब भी खिलाडी रियो ओलम्पिक की रेस में है इन सैंपल में इंदरजीत सिंग का नमूना भी शामिल था हाला कि अभी कोई भी अधिकारिक उनके नाम की पुष्टी नहीं कर रहा है National Anti-Doping Agency का कहना है कि प्राइविसी पोट्रोकॉल से बंधे होने के कारण जब तक प्रक्रिया एक विशेश सर तक नहीं पहुँचती किसी भी खिलाडी की निजता का सम्मान किया जाना चाहिए विदेशी चंदा मामली में दिल्ली हाई कोट के फैसले के खिलाफ कॉंग्रिस और बीजेपी की आच्रिका पर सुप्रीम कोट में आचसनवाई होगी देश की दोनों बड़ी राश्ट्रिय पार्टियों ने इस मामले में कानून के तहट जाँच करने के हाई कोट के आदेश पततकाल अंतरिम रोक लगाने की मांग की है दिल्ली हाई कोट ने गैर सरकारी संगथन Association for Democratic Reform की जनहिती आफ्रिका पर सुनवाई करते हुए सा कंपनी से चंदा लेने का था इस कंपनी ने कॉंग्रेस और बीजेपी दोनों ही दलों को चंदा दिया है सुप्रीम कोट आज अमित सिब्ल की याचिका पसंवाई करेगा अमित सिब्ल ने दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल, मनीश सिसोधिया, साजिया, इल्मी और प्रशांथ भूशन के खिलाफ अपराधिक मानहानी के तहत याचिका दाखिल की है अमित सिब्बल ने निचली अदालत में केजरिवाल मनीश, साजिया और प्रशांत पर अपराधिक मानहानी का मुकदमा दर्ज करवाया था इस पर मुख्यमंत्री केजरिवाल हाई कोट चले गए थे केजरिवाल ने हाई कोट से चारों को बरी करने की दर्ख्वास दाखिल की थी आपने दाउं को राहत देते हुए हाई कोट ने उन पर से मामला खतम कर दिया था लेकिन अमित सिब्बल ने हाई कोट के आदेश के खिलाफ सुप्रीम कोट में अर्जिद आखिल की थी अब सुप्रीम कोट ने हाई कोट के आदेश को खारिज करते हुए केजरिवाल और उनकी तीन साथीयों को नोटिस जारी कर दिया था देश में आवारा कुटो की समस्या पराद सुप्रीम कोट में एहम सुनवाई होगी पिछली सुनवाई में सुप्रीम कोट ने आदेश देते हुए कह था कि सभी बिमार या लोगों के लिए खत्रा बने आवारा कुटो को मारने या हटाने के लिए कदम उठाए जाए और ये कदम केंद्रे नियमों के तहद उठाए जाए हाला कि कोट ने इससे जोड़े हाई कोट के फैसलों पर रोक लगाने से मना कर दिया था केरल और बॉंबे हाई कोट ने अलग-अलग फैसलों में इस तरह के कुटों को मारने के फैसले को सही टहराया था इन में कहा गया था कि लोगों की जिंदगी आवारा कुटों से ज़्यादा जरूरी है कई पशु अधिकार संस्थाओं ने इन फैसलों के खिलाब सुप्रीम कोट में आचिका दायर कर रखी है खास और पर ये संस्थाओं केरल में आवारा कुटों को मानने के लिए चलाई जा रही मुहीम पर रोख की मांग कर रही है सुप्रीम कोट की नौज जजों की समविधान पीट में आज राज्यों की सीमा पर टैक्स मामले की सुनवाई होगी राज्यों द्वारा सीमा पर सामान पर लगने वाले एंटीक टैक्स मामले पर सुप्रीम कोट में सुनवाई होगी दरसल कई राजियों में ये टैक्स लगाया गया है और कई वैपारियों ने इस टैक्स को गैर कानूनी बताते हुए सुप्रीम कोट में चुनौती दी है याचिका में कहा गया है कि राजियों ने जो एंटी टैक्स लगाया है वैसा मिधान के दिये मौलिक अधिकार का उलंगन है दिल्ली के मुखेमंत यर्विंद केजरिवाल के पूर्व प्रधान सचीव राजिंदर कुमार की जमानत याचिका पर पट्याला हाउस कोट आज फैसला सुनाएगा शनिवार को मामले के सन्वाई के दरां सीबी आई ने राजिंदर कुमार की जमानत का विरोध करते हुए कहा था के उन्हें जमानत नहीं दी जानी चाहिए उनको ये प्रभावित और धमका सकते हैं ऐसे में इनको जमानत नहीं दी जानी चाहिए दिल्ली में आटो टैक्सी का इस्तमाल करने वाले लोगों को आज दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है दरसल जॉइंट आक्शन कमिटी और टो टैक्सी यूनियन ने आप बेस्ट काब सर्विस के खिलाब आज जुराल धानी में हर्ताल करने का इलान किया है भारतिय मजदूर संग के महास्त चीफ राजेंदर सोनी ने इस हर्ताल का इलान करते हुए दिल्ली वालों से माफी मांगी और कहा कि दिल्ली वालों की मुश्किलों के लिए मुख्यमंत्री अर्विन केज रिवाल जिमेदार है दरसल टैक्सी यूनियन पिछले कुछ महीनों से लगातार अप बेस्ट ओला और उबर जैसी कैब सर्विसेज को बंद करने की मांग कर रही थी और टैक्सी चालकों के मताबिक ओला और उबर की वज़ा से और टैक्सी चालकों की रोजी रोटी प्रभावित हो रही है कश्मीर में हिंसा और पत्थर बाजो से निपटने के लिए केंद्रे रिजर्फ पुलिस फोर्स अपने जवानों के लिए फुल बॉडी प्रोटेक्टिव का इस्तमाल करेगी पैसट्स से ज़्यादा फुल बॉडी प्रोटेक्टर खरीदने की तैयारी फूरी कर ली गई है पुलिस के मताबिक पत्थर बाजो से निपटने के लिए जो पैलिट गन का इस्तमाल हुआ है वो काफी सोच समझ कर किया जाता है और इसके इस्तमाल से पहले दूसरे विकल्प को देखा जाता है लेकिन जब मौजूद विकल्प से बात नहीं बनती है तो पैलिट गन का इस्तमाल किया जाता है कश्मीर घाटी में हिजबल मुजाहिदिन के कमांडर बुरहान वानी के एंकाउंटर में मारे जाने के बाद घाटी में हिंसा भड़क उठी थी जगा जगा हिंसा कप्रदर्शन हुए और सुरक्षा कर्मियों पर पत्थर बाजी की गई पंजाब के मलेर कोटल मामले मियामा अधिपाटी के महरोली से विधायक नरेश यादव एक तरफ पंजाब पुलिस की गिरफ्त में हैं तो दिल्ली में समर्थकों ने विधायक की गिरफ्तारी का विरोध करना शुरू कर दिया है दौरका कोट बार एसोसियेशन के तमाम वकीलों ने 26 जुलाई को जिले के सभी कोट में हर्ताल का एलान किया है वही पंजाब और हर्याना हाई कोट के बार काउंसल की ओर से भी पंजाब के वकीलों से मंगलवार को कोट ना आने की अपील की गई है दौरका कोट बार एसोसियेशन के अध्यक्ष ने दिल्ली पुलिस को चुठी लिखते हुए कहा है महरोली से आम आद्मी पार्थी के विधायक नरेश व्यादव एसोसियेशन के सदसे हैं जिनिफर जी मामली में पंजाब पुलिस ने गिरफतार कर लिया है चुठी में आगे लिखा गया है कि विधायक से तीन बार पूछताज करने के बाद भी पंजाब पुलिस ने गिरफतारी से पहले दहश्वत का माहौल बनाया मदेप्रदेश मंतरी पद खोने के बाद से ही बीजेपी के वरिष नेता और एमपी के पूर्व गृह मंतरी बाबुलाल गौर लगातार शिवराज सरकार को घेरते हुए सीधे हमले कर रहे हैं यहां तक की विधान सभा के मौनसून सत्र में भी वो कई मसलों पर सरकार पर निशान असाद रहे हैं सुंवार को भी विधान सभा में बाबुलाल गौर ने राज सरकार के कामकाज को ले कर तीखी टिपनी की उन्होंने कहा कि सरकार की आर्थिक हालत खराब है लेकिन वो फिजुल खर्ची में लगी है शिवराज सरकार को बजट पर घेरते हुए बाबुलाल गौर्ण ने कहा कि सरकार कर्ज लेकर घी पी रही है गौर्ण ने सरकार की फिजूल खर्ची पर भी तलग टिफनी की और कहा कि सरकार 16 करोर रुपाई की गाड़ी खरीद रही है जो जरूरी नहीं उन्होंने अनुपूरक बजट के प्रावधानों को लेकर भी सवाल उठाए बीजेपी सुपरीम उमायवती के खिलाव गंदी बात करने वाले बीजेपी के पूर्व नेता दयाशंकर के खिलाव गय जमानती बारन्ज जारी हो गया है में दयाश्रंकर सिंख की पतनी स्वाती सिंख को आगे कर मायावती को बैक फुट पर धकेलने वाली बीजेपी आब उन्हें बाती का च्वहरा बना कर प्रचार करने और विधान सभाचुनाव लड़ाने की तैयारी में हैं। बीजेपी ने पार्टी में स्वाती सिंख की भूमी का तैय कर ली है और अगले हफते इसका अपचारिक एलान भी कर सकती है। बड़ा दाव खेला है। 18 साल की श्रीला को यूपी में कॉंग्रिस ने सीएम उमीदवार घोशित किया है। इस माहौल में उनके बेटे और कॉंग्रिस नेता संदीप दिक्षित ने खुश होने के बजाए राहुल गांधी अजयमाकन पर निशान असादा है। उन्होंने कहा है कि कॉंग्रिस का राश्ट्र नितित्व मुझे पसंद नहीं करता क्योंकि मैं बागी सवभाव का हूँ। संदीप दिक्षित ने संके दिया है कि वो विकल्प की तलाश में है। बीमा कवर ले सकेंगे। चाटा गया था। इनमें से तीन का चैन बोली प्रक्रिया के जर्य किया गया। विवादत इस्लाम प्रचारक जाकिनाई का कहना है कि वो मीडिया ट्रॉयल का श्रिकार हो रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि उन्हें अभी किसी भारती अजाज एजनसी ने नहीं तलग किया है। और वो मीडिया ट्रॉयल के लिए भारत नहीं आने वाले हैं। आज करगल विजय दिवस है 17 साल पहले पाकिस्तान को हराकर भारत ने करगल में जीत हासल की थी। इसी के बाद से आज के दिन को विजय दिवस के तौर पर मनाया जाता है। ग्रास में सुभा साड़े आठ बजे और नौ बजे इंडिया गेट पर शहीदों को श्रधान जली दिगाई। आज पूरा देश करगल के शहीदों को सलाम कर रहा है। 1999 में पाकिस्तान के पीठ में खंजर खोपते हुए भारत की सीमा पर हमला किया था। भारत के वीर जवानों ने अपनी शहादत देकर ना सिर्फ मुल्क की रक्षा की बलकि पाकिस्तानियों के मनसूबे को निस्तना भुद कर दिया। करगल की लडाई में देश ने अपने 527 जवानों को खो दिया। आज भी शही जवानों के परिवार वाले अपने सपूत को याद करके खुद पर गर्व महसूस करते हैं। देश भी उन शुर्वीरों को सलाम करता है। पाकिस्तान भारत के उस कदम से असहमती जटाई है जिसमें उसने इसलामबाद में अपने उचायोग में तैनाथ, राजनई को और अधिकारियों से इस एकाडमी सेशन से अपने बच्चों को वहां के स्कूलों से निकाल लेने को कहा है। पाकिस्तान भारत के इस कदम को अनुपचारिक, अंधरूनी और प्रशासनिक इंतिजाम बताया। पाकिस्तान के विदेश विभाग ने ये भी बताया कि उसे दो महीने पहले फैसले के बारे में सूचना दी गई थी और उसे किसी अन्यबाद से वाकिफ नहीं कराया भारत पाक संबंदों में बढ़ते तनाव की बीच भारत ने यहां अपने उचाय योग में अपने राजनई को और अधिकारियों से अपने बच्चों की सिक्षा का इंतिजाम कर इस एकैडमी सेशन से पाकिस्तान से बाहर करने को कहा है। जिसे ये वास्तव में स्कूली सि वगावत हो रही है। रश्टपती उमीदवार की रेस में डेमोक्रेट नेता बर्नी सेंडर्स के हजारों समर्थकों ने खुल कर हल्ला मचाया। आरोप लगाया कि डेमोक्रेटिक पार्टी ने वोटरों की ना सुनकर राजनीतिक चाल खेल कर हिलैरी को पार्टी का उमीद का नहीं थी। जितने लोग ट्रम्प की उमीदवारी के लिए नैशनल केंवेंशन में जमा हुए थे। उससे ज्यादा लोग तपती गर्मी में भी हिलैरी के खिलाफ आ गए।